नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है हरीश और आप देख रहे हैं Electronics Verma. तो दोस्तों आज का जो हमारा वीडियो है वो है कि मेरे पास बहुत भाइयों के ये कमेंट आते थे कि सर जैसे कि हमारे पास कोई भी BMS नहीं है और हम सीरीज के अंदर कोई बैटरी बनाना चाहते हैं, जैसे कि हम आठ वोल्ट के अंदर बैटरी बनाना चाहते हैं, यानी कि लिथियम की दो बैटरी को सीरीज में कनेक्शन करके और उसको हम आठ वोल्ट बनाना चाहते हैं, बारह वोल्ट बनाना चाहते हैं और सोलह वोल्ट बनाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमें कोई ऐसा ट्रिक बताइए जिससे कि हमारा बैटरी ख़राब भी ना हो और हमारा बीएम जो सीरीज के कनेक्शन है वो एकदम बढ़िया वर्क करे। तो इस तरीके से अगर आप डाइबोर्ड लगा देते हो यहाँ पर लिथियम बैटरी के अंदर, तो यहाँ पर क्या होता है, माइनस और प्लस का कोई भी कम्युनिकेशन नहीं होता और हमारा जो बैटरी एकदम बढ़िया वर्क करता है, हीटिंग प्रॉब्लम भी नहीं आता। तो इस तरीके से आप कोई भी बैटरी को लेके एक एक बैटरी के अंदर दो डाइबोर्ड लगा के इस तरीके से देखिए माइनस वाले पॉइंट से लेकर सीधा ये जो ब्लैक वाली पट्टी लगानी है और दू, दूसरा डाइबोर्ड का जो सिल्वर वाली पट्टी है वो पॉजिटिव साइड में रखनी है और फिर दोनों को बीच में से इस तरीके से सोल्डिंग कर देना है। देखिए जैसे मैंने करा है। अब देखिए मैं स्क्रीन पे आपको डाइबोर्ड दिखा रहा हूँ, आपको जो है डाइबोर्ड यही लेने हैं, आपको जो है वन एन वाला डाइबोर्ड नहीं लेना है, यानी कि आपको लेना है SR, जैसे यू आर और SF, इस तरीके का डाइबोर्ड लेना है, यानी कि जो DC diode होते हैं तो वो आपको यूज करने हैं। यहाँ पर जो आपका वन एन वाला जो डाइबोर्ड आता है वो नहीं लेना। बहुत से भाई उसे I N भी समझते हैं, बहुत से भाई उसे वन एन भी समझते हैं, तो वो वो वाला डाइबोर्ड आपको नहीं लेना है, आपको सिर्फ DC diode लेना है और किसी भी बैटरी के अंदर यूज कर सकते हैं, चाहे आपको सीरीज कनेक्शन करने हो या कैसे भी। अब देखिए ये मैंने एक बैटरी के अंदर देखिए डाइबोर्ड लगा दिया, इस तरीके से कनेक्शन भी कर दिए हैं। अब मैं यहाँ पर आपको देखिए बीटी जो मेरे पे मॉड्यूल है मैं उसको ऑन भी करके दिखाता हूँ और इसके अंदर प्रॉब्लम भी कुछ भी नहीं आएगी। आपका मॉड्यूल वैसे ही वर्क करेगा जैसे वो करता है, लेकिन उससे क्या बैटरी की प्रोटेक्शन बढ़ जाएगी और बैटरी अच्छी काम करेगी। अब देखिए ऑन करके दिखाता हूँ, देखिए बीटी किट भी हमारी ऑन है एकदम और बढ़िया वर्क कर रही है और कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। बीटी आपका इस बैटरी के अंदर इस तरीके से आप अगर लगा देते हो डाइबोर्ड तो आप इस बैटरी को किसी भी तरीके से यूज कर सकते हो, चाहे आप इसके अंदर पाँच बैटरी जोड़ो या छः बैटरी जोड़ो और सीरीज के अंदर आप अगर बारह वोल्ट बनाना चाहते हो, सोलह वोल्ट बनाना चाहते हो, आठ वोल्ट बनाना चाहते हो, एकदम बढ़िया वर्क करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो इसीलिए ये मैंने आपको बताया कि ये एकदम सस्ता जुगाड़ है। यहाँ पर आप एक से दो रुपये का डाइबोर्ड लाओ और बढ़िया तरीके से आप इस तरीके से BMS का यूज कर सकते हो। तो दोस्तों मेरी ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना और बेल के आइकन को जरूर दबाना, क्योंकि मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही जानकारी लाता रहूँगा।